दोस्तो आदाब सलाम आए जानते है आज का टॉपिक है बुलेट प्रूफ बुलेट प्रूफ क्या है ये जो जैकेट देख रहे हैं ये बुलेट प्रूफ है पुलीस फोर्स वगरा ये पेहनते हैं अपनी रक्षा के लिए इसका साइज क्या होता है ये पूरे छेस्टे से देखे आपके कमर से इसमें कुण ऐसा चीज रहता है जो बुलेट से प्रूफ करता है मतलब रक्षा करता आईए जानते ही इस जैकेट का उपर का कपड़ा हटा कर इसके अंदर चार लेयर होता है पहला लेयर होता है सिरामिक फाइबर लेयर दूसरा लेयर होता है तो एक-ए करके समझते हैं बुलेट को कैसे ये रोग देता है, जब गन से बुलेट निकलती है तो उसकी स्पीड लगभग 500 मिटर पर इस सिकन होता है कितना 500 M 500 मीटर पर इस बुलेट का स्पीड. और यह जब bullet निकलता है, तो महुत गरम भी होता है, दोस्तों, आईये जानते हैं, जब फ़स्ट लेयर पर bullet पढ़ता है, उसे कहते हैं, सिरामिक लेयर पर जब बुलेट पड़ता है तो यह बुलेट का नोखिला होता है वो नोख चप्ठा हो जाता है यह तूड जाता है और इस पीड थोड़ा कम हो जाता है फिर दूसरे लेयर पर चलते है तो पहला लेयर हो गया यह वाला यहां पर इसका मुंग हो गया फाइबर लेयर कहते हैं इसमें यह क्या होता है यह लचीला होता है थोड़ा और स्टील से भी ज्यादा मजबूत होता है इसको यह अगर छेद लिया तो इसमें इसका किनेटिक इनर्जी कम कर लेता है पूरे सर्फ इसमें इस बुलेट का स्पीट इस पूरे सर्फेस पर जैस श का स्पिड और इस बुल्लिट का स्पिड हो जाता है कम जब इससे भी कर के इस में चला आया तो इस लेश को कहते हैं व brag next layer क्या कहते हैं वरड्टेक्स लेः Verify में इस इस और डीयर का अपग्रेड़ फर्जन है इसमें भी यह लक्षिला होता है और बहुत मजबूत होता है इस अरमीट फाइवर से भी जादे वर्क्टेक्स लेयर मजबूत होता है इसमें इसका स्पीड कम जाता है और और चिप्टा हो जाता है फिर जाके यह फूर्थ लेयर में आता है यह पहला दूसरा तिसरा ये चोथा लेयर में आता है ये पॉली इथिलीन का बना होता है ये लेयर जो चोथा है ये पॉली इथिलीन का बना होता है पॉली इथिलीन लेयर इसे कहते हैं ये बुलेट पूरूफ का लाश्क लेयर पॉली इथिलीन लेयर हो गया इसमें आके अगर इसके अंदर जाने की कोशिस किया ये गरम भी भैक्त होता है फिगग जाता है थोड़ा बहुत औहों और ये जकार लेता है polyethylene इस bullet को और अंदर नहीं जाता है इस तरीके से रक्षा करता है bullet proof bullet से दोस्तों लाइक दवा किया है लाइकर दिया करो दोस्तों